Good evening everyone. Hello दोस्तों, तो आइए स्टार्ट करते हैं आज की हमारी क्लास। आज का हमारा जो टॉपिक है वो है मुगल वंश का शासक शाहजहां के बारे में आज हम इम्पोर्टेंट क्वेश्चन करेंगे। इसमें हम 70 प्लस MCQs क्वेश्चन करेंगे। ये सभी परीक्षाओं के लिए इम्पोर्टेंट है और ये क्लास हम रोज 6 बजे अपलोड करते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, राजकुमार खुर्रम आगे चलकर सम्राट कहलाया, तो किस नाम से जो है खुर्रम को आगे चलकर जाना गया? तो इसका जो है आगे चलकर जो है शाहजहां कहलाया था। खुर्रम जो है आगे चलकर शाहजहां के नाम से जाना गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1616 ईस्वी में अहमदनगर के वजीर मलिक अहमद के विरुद्ध विजय के उपरांत राजकुमार खुर्रम को जहांगीर ने कौन सी उपाधि प्रदान की, की थी? तो खुर्रम है वो जहांगीर का पुत्र है और जहांगीर ने इसको कौन सी उपाधि प्रदान की थी? आंसर बताइए। तो ये है इन्होंने शाहजहां की इनको उपाधि प्रदान की थी। दोस्तों आप भी अपना स्कोर चेक कीजिए कि आपको है कितने क्वेश्चन आए इसमें से और आपकी तैयारी कौन से लेवल पर है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, 5 जनवरी पंद्रह सौ बानवे ईस्वी को शाहजहां का जन्म कहाँ हुआ था? तो इनका जन्म कहाँ हुआ था शाहजहां का? ये इनका जन्म है लाहौर में हुआ था। कब हुआ था? पंद्रह सौ बानवे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शाहजहां का वास्तविक नाम क्या था? तो इनका नाम क्या था? ये इनका वास्तविक नाम है खुर्रम था। नेक्स्ट है, शाहजहां की माता का क्या नाम था? तो इनकी माता का क्या नाम था? ये जगत गोसाई। क्या नाम था इनकी माता का नाम? जगत गोसाई था या जोधाबाई था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शाहजहां का विवाह आसफ खां की पुत्री आरजुमंद बानो बेगम से कब हुई थी? तो शाहजहां का विवाह है वो कब हुआ था? इसका आंसर क्या है? 1612 ईस्वी में हुआ था। कौन सी बेगम के साथ में ये हुआ था? अर्जुमंद बानो बेगम से हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आरजुमंद बानो बेगम को शाहजहां ने कौन सी उपाधि प्रदान की थी? तो कौन सी की थी? मलिका ए जमानी की उपाधि प्रदान की थी। दोस्तों सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में कोई सा भी क्वेश्चन आ सकता है। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। अगर आपको क्लास पसंद आ रही हो तो इसको लाइक कर, लाइक भी कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आरजुमंद बानो बेगम को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो ये किस नाम से प्रसिद्ध है या इनको किस नाम से जाना जाता है? इनको मुमताज महल के नाम से जाना जाता है। कौन सी बेगम है? आरजुमंद बानो बेगम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आरजुमंद बानो बेगम की मृत्यु 1631 ईस्वी में किस कारण से हुई थी? तो ये प्रसव पीड़ा के कारण इनकी मृत्यु हुई थी। कब हुई थी? 1631 में।
नेक्स्ट है, शाहजहां आगरे में अब्दुल मुजफ्फर शहाबुद्दीन मोहम्मद साहिब किरण ए साहनी की उपाधि प्राप्त कर सिंहासन पर बैठा था। तो कब बैठा था? ये बैठा था 24 फरवरी 1628 ईस्वी में। कहाँ बैठा था? आगरे में ये बैठा था, आगरे के सिंहासन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस मुगल शहंशाह ने मुगल राजधानी आगरा से दिल्ली स्थानांतरित की थी? तो किसने की थी? ये शाहजहां ने आगरा से दिल्ली राजधानी स्थानांतरित की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शाहजहां के शासनकाल में गोपनीय आदेश कहाँ से जारी किए जाते थे? तो ये है शाह बुर्ज से गोपनीय आदेश जो है जारी किए जाते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस मुगल बादशाह ने बलबन द्वारा प्रारंभ किया गया दरबारी रिवाज सिजदा समाप्त कर दिया था? तो सिजदा है इसको किसने समाप्त किया था? ये शाहजहां ने समाप्त किया था। और सिजदा है वो किसने स्टार्ट किया था? बलबन ने इसको प्रारंभ किया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बनारस एवं इलाहाबाद की तीर्थ यात्रा कर की समाप्ति के लिए किसने मुगल बादशाह के सामने बनारस के पंडितों का नेतृत्व किया था? तो किसने किया था? ये किया था कविंद्राचार्य ने। किसने किया था? कविंद्राचार्य ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्याय के लिए बादशाह से फरियाद करने का अधिकार प्रदान किया था। तो ये जो अधिकार है वह कौन से बादशाह ने किया था? ये क्या था? जहांगीर और शाहजहां ने ये अधिकार प्रदान किए थे। कौन सा? न्याय के लिए बादशाह से फरियाद करने का अधिकार जहांगीर और शाहजहां ने दिए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य शाहजहां के शासनकाल में मुगल साम्राज्य में मिला लिया गया था? तो कौन सा राज्य मिला लिया गया था? ये अहमदनगर को मिला लिया गया था। किसमें? शाहजहां के शासनकाल के दौरान मुगल साम्राज्य में अहमदनगर को मिला लिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित मुगल सेना नायकों में से कौन एक बुलंदों के विरुद्ध शाहजहां द्वारा नहीं भेजा गया था? तो किसको नहीं भेजा गया था? ये महावत खां को नहीं भेजा गया था। शाहजहां के कितने पुत्र थे? शाहजहां के चार पुत्र थे। कौन कौन से थे? दारा शिकोह, दारा शिकोह उनका पहला पुत्र था, बड़ा पुत्र था। उसके बाद में औरंगजेब, उसके बाद में मुराद बख्श और शाहदुल्ला, ये इनके चार पुत्र थे शाहजहां के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस मुगल शासक ने ट्रांस आसियाना को हस्तगत करने के लिए गंभीरता से प्रयास किए थे? तो किसने किए थे? ये शाहजहां ने प्रयास किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शाहजहां के बल्ख अभियान का उद्देश्य था। तो बल्ख अभियान है उसका उद्देश्य क्या था? ये था काबुल की सीमा से सटे बल्ख और बदख्शां में एक मित्र शासक को लाना इसका मुख्य उद्देश्य था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, शाहजहां ने क्या किया था? ऑप्शन ए है पुर्तगालियों से लड़ाई की, बी है कंधार को खोया, सी है अहमदनगर पर अधिकार किया और डी ये सभी काम। तो शाहजहां ने क्या किया था? ये सभी काम किया था, पुर्तगालियों से लड़ाई की, कंधार को भी खोया, अहमदनगर पर अधिकार किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन शाहजहां के शासनकाल में अधिकांश समय तक दक्कन का गवर्नर रहा था? तो कौन रहा था? ये औरंगजेब रहा था, जो जो शाहजहां का दूसरा पुत्र था। पहला कौन था? दारा शिकोह था, दूसरा था औरंगजेब, तीसरा था मुराद बख्श और चौथा कौन था? शाह शुजा, ये फोर्थ नंबर का पुत्र था। तो ये चारों शाहजहां के पुत्र था और दक्कन का गवर्नर है वो कौन रहा था? औरंगजेब रहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खाने जहां लोदी ने किसके शासनकाल में विद्रोह किया था? तो किसके शासनकाल में किया था? खाने जहां लोदी ने ये किया था शाहजहां के शासनकाल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस इतिहासकार ने शाहजहां के शासनकाल को मुगल का स्वर्ण युग कहा था? तो मुगल का स्वर्ण युग है वो किसने कहा था? ये कहा था ए एल श्रीवास्तव ने। कौन सा इतिहासकार था? ए एल श्रीवास्तव ने जो है मुगल का स्वर्ण काल कहा था शाहजहां के शासनकाल को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शाहजहां के काल में कौन यूरोपीय यात्री भारत आया था? तो कौन सा आया था शाहजहां के शासनकाल में? यह आया था पीटर मुंडी। किसके शासनकाल में आया? शाहजहां के शासनकाल में। और हॉकिंस है वो किनके शासनकाल में आया था? जहांगीर के शासनकाल में आया था। थॉमस रो ये भी जहांगीर के शासनकाल में आया था। हॉकिंस कब आया था? ये 1608 में आया था। और जो है थॉमस रो है ये 1615 में भारत आया था। और शाहजहां के कौन, कौन आया था? शाहजहां के शासनकाल में जो यूरोपीय यात्री था ये था पीटर मुंडी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शाहजहां के शासनकाल में कौन सा विदेश यात्री भारत आया था? तो कौन सा आया था शाहजहां के शासनकाल में? इसका आंसर क्या होगा? ये आया था मुनुक्की। कौन आया था? मनुक्की जो है शाहजहां के शासनकाल में भारत आया था। थॉमस रो और विलियम हॉकिंस है ये किनके शासनकाल में आए थे? जहांगीर के शासनकाल में कौन आया था? विलियम हॉकिंस और थॉमस रो है। जो थॉमस रो है और विलियम हॉकिंस है ये जहांगीर के शासनकाल में आया था। और इब्न बतूता है ये मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में आया था। किनके, किसके शासनकाल में? मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्रांसुआ बर्नियर किसके काल में आया था? तो फ्रांसुआ बर्नियर है वो किसके शासनकाल में आया था? यह आया था शाहजहां के शासनकाल में। और ये कौन कहाँ का था? ये फ्रांस का था, फ्रांस का निवासी था। कौन सा? फ्रांसुआ बर्नियर। बर्नियर से क्वेश्चन पूछा जाता है। इनकी एक बुक है, बुक का नाम क्या है? Travels in the Mughal empire. क्या है? Travels in the मुगल एम्पायर, ये इनकी बुक है, इंपॉर्टेंट एग्जाम में पूछी गई है। तो बर्नियर्स है वो किसके काल में आया था? ये शाहजहां के शासनकाल में आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे मुगल सेना में चिकित्सक नियुक्त किया गया था? तो मुगल सेना में चिकित्सक के रूप में किसको नियुक्त किया गया था? ये किया गया था वर्नियर को। कौन था ये वर्नियर? ये एक राजनीतिक दार्शनिक तथा एक इतिहासकार था। कहाँ का था? फ्रांस का था, जो शाहजहां के शासनकाल में आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन शाहजहां के शासनकाल का राजकवि था? तो इनमें से है वो शाहजहां का राजकवि कौन था? ये था कलीम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोहम्मद फकीर एवं मीर हासिम निम्नलिखित में से किस मुगल सम्राट के दरबार के प्रमुख चित्रकार थे? तो ये शाहजहां के दरबार के प्रमुख चित्रकार थे। कौन थे? मोहम्मद फकीर एवं मीर हासिम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शाहजहां ने निम्नलिखित में से किस शहर में मोती मस्जिद बनवाई थी? तो किस शहर में बनवाई थी मोती मस्जिद? किसने? शाहजहां ने जो है आगरा में मोती मस्जिद बनाई थी। और दिल्ली के लाल किला में जो मोती मस्जिद है उसका निर्माण किसने करवाया था? उसका निर्माण है औरंगजेब ने करवाया था दिल्ली में। और जो लाहौर में है मोती मस्जिद उसका निर्माण है जहांगीर ने करवाया था। और जो है आगरा का है मोती मस्जिद उसका निर्माण किसने करवाया था? शाहजहां ने करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी मस्जिद पूर्णतः संगमरमर की बनी हुई है? तो आगरा की जो मोती मस्जिद है वह पूर्णतः संगमरमर की बनी हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली की प्रसिद्ध जामा मस्जिद का निर्माण इनमें से किसने किया था? तो दिल्ली की जो जामा मस्जिद है उसका निर्माण शाहजहां ने करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित इमारतों में से कौन सी इमारत शान फतेहपुर कही जाती है? तो कौन सी कही जाती है? ये कही जाती है जामा मस्जिद को शान ए फतेहपुर कही जाती है। कहाँ की है? फतेहपुर की, फतेहपुर सीकरी की जो जामा मस्जिद है उसको शान ए फतेहपुर कहा जाता है। जो शान ए फतेहपुर किसको कहा जाता है? जामा मस्जिद को। कहाँ की है? फतेहपुर सीकरी की जामा मस्जिद को शान ए फतेहपुर कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली के लाल किले का निर्माण किसने करवाया था? तो दिल्ली का जो लाल किला है उसका निर्माण किसने करवाया था? शाहजहां ने इसका निर्माण करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने लाहौर के शालीमार बाग का किसने बनवाया था? तो किसने बनवाया था लाहौर का शालीमार बाग? ये है शाहजहां ने बनवाया था। लाहौर का जो शालीमार बाग है उसको शाहजहां ने बनवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ताजमहल किसके द्वारा बनवाया गया था? तो ये शाहजहां के द्वारा ताजमहल को बनवाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है।
ताजमहल का निर्माण कार्य कब शुरू किया गया था? ताजमहल से क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि किसने बनवाया, इसके डिजाइन वास्तुकार कौन है, किसने बनवाया, कब बनवाया। तो ये है ताजमहल का निर्माण कार्य कब शुरू किया गया था? ये 1632 में शुरू किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ताजमहल के वास्तुकार कौन थे? तो कौन थे? एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, एसएससी रेलवे ये सब में पूछा गया है। ता, ताजमहल के वास्तुकार कौन थे? ये थे उस्ताद अहमद लाहौरी। कौन है? उस्ताद अहमद लाहौरी है, वो ताजमहल के वास्तुकार थे। नेक्स्ट कौन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ताजमहल का निर्माण किसकी देखरेख में करवाया गया था? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो किसकी देखरेख में करवाया गया था? ये उस्ताद ईसा खां की देखरेख में करवाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ताजमहल को बनाने में इस्तेमाल किया गया संगमरमर कहाँ से लाया गया था? इंपॉर्टेंट है, कहाँ से लाया गया था? ये राजस्थान के मकराना से लाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ताजमहल के निर्माण में कितना समय लगा था? तो 20 वर्ष है वो ताजमहल के निर्माण में लगे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित मुगल भवनों में से किसमें यह अनन्य विशेषता बताई जाती है कि वह लंबाई और चौड़ाई में बिल्कुल बराबर है? तो किसकी है ये विशेषता? ये ताजमहल की है कि लंबाई और चौड़ाई में ये बराबर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ताजमहल के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा तथ्य सही नहीं है? तो कौन सा सही नहीं है? ये एक भव्य इमारत है, इसका निर्माण शाहजहां ने किया था, ये आगरा फोर्ट के बाहर स्थित है, इस पर अन्य कारीगरों के नाम उत्कीर्ण है जिन्होंने इसका निर्माण करवाया था। तो ये नहीं है सही, बाकी सारे सही है। ये एक भव्य मकबरा है, इसका निर्माण शाहजहां ने किया था और ये आगरा फोर्ट के बाहर स्थित है। तो इसका आंसर क्या हुआ? इसका आंसर डी हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ताजमहल को संगमरमर में स्वप्न, ए ड्रीम इन मार्बल कहा जाता है, तो किस इमारत को पत्थर में स्वप्न कहा जाता है? ताजमहल को क्या कहा जाता है? संगमरमर में स्वप्न, ए ड्रीम इन मार्बल। तो किस इमारत को जो है या किस स्मारक को पत्थर में स्वप्न कहा जाता है? तो ये पंचमहल को जो है पत्थर में स्वप्न कहा जाता है। इसका निर्माण किसने करवाया था? इसका निर्माण करवाया था अकबर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व प्रसिद्ध तख्त ए ताउस मयूर सिंहासन जिसे मुगल शासक शाहजहां ने निम्न में से किसके द्वारा बनवाया था? तो किसने बनवाया था? शाहजहां ने बनवाया था। और किसके द्वारा बनवाया था? ये बनवाया था बेबादल खां के द्वारा तख्त ए ताउस को बनाया गया था, जिसको मयूर सिंहासन कहा जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है, विश्व का सबसे महंगा कोहिनूर हीरा शाहजहां ने कहाँ लगवाया था? तो ये मयूर सिंहासन में लगवाया था। नेक्स्ट है, सुप्रसिद्ध कोहिनूर हीरा शाहजहां को किसने उपहार में दिया था? तो ये मीर जुमला ने इनको उपहार में दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व प्रसिद्ध तख्ते ताउस निम्नलिखित में से किस मुगल भवन में रखा गया था? तो कहाँ रखा गया था ये? ये रखा गया था दिल्ली के लाल किला के दीवान आम में इसको रखा गया था। नेक्स्ट है, शाहजहां का प्रसिद्ध तख्ते ताउस सत्रह सौ उनचालीस ईस्वी में कौन ले गया था? तो तख्ते ताउस है, इसको कौन ले गया था? फ्रांसीसी जो जो फारसी आक्रामक नादिर शाह है, तख्ते ताउस को सत्रह सौ उनचालीस ईस्वी में लग गया था। कौन था ये? फारसी आक्रामक था, नादिर शाह ले गया था इसको, तख्ते ताउस को। नेक्स्ट है, मयूर सिंहासन या तख्ते ताउस पर बैठने वाला अंतिम मुगल बादशाह कौन था? तो ये था मोहम्मद शाह रंगीला। कौन था? मोहम्मद शाह रंगीला अंतिम बादशाह था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के इतिहास के समृद्ध संदर्भ में अब्दुल हामिद लाहौरी कौन थे? तो कौन थे? अब्दुल हामिद लाहौरी कौन थे? तो इसका आंसर क्या है? ये शाहजहां के शासन का एक राज, राजकीय इतिहासकार था। कौन था ये? एक इतिहासकार था। कौन? अब्दुल हमीद लाहौरी जो है शाहजहां के शासनकाल का एक राजकीय इतिहासकार था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने शाहजहां के शासनकाल के 20 वर्षों का इतिहास पादम शाहनामा में लिखा था? तो पादम शाहनामा किसने लिखा था? ये लिखा था अब्दुल हामिद लाहौरी ने। किसने लिखा था शाहजहां के शासनकाल के 20 वर्षों का इतिहास? ये लिखा था अब्दुल हामिद लाहौरी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे शाहजहां ने नादिर उल उसर की उपाधि दी थी? तो किनको दी थी? ये दी थी अब्दुल हामिद लाहौरी को इन्होंने नादिर उल उसर की उपाधि दी थी। नेक्स्ट है, शाहजहां के काल में दक्कन की भूमि कर व्यवस्था में महत्वपूर्ण सिद्धांत सुधार करने वाला आमिर था। कौन था? ये मुर्शिद कुली खान है। कौन था? दक्कन की भूमि भूमि कर व्यवस्था में महत्वपूर्ण सुधार करने वाला ये मुर्शिद कुली खां था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे दक्षिण का टोडरमल कहा जाता है? किसको कहा जाता है? मुर्शिद कुली खां को दक्षिण का टोडरमल कहा जाता है। नेक्स्ट है, इनमें से किसे शाहजहां ने खाने खान खाना की उपाधि प्रदान की थी? तो किनको खान खाना की प्रदान जो उपाधि है वो प्रदान की थी खान खां की? ये की थी महावत खां को। किनको? महावत खां को शाहजहां ने खान खाना की उपाधि प्रदान की थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से में से किस शासक ने संगीतकार लाल खां गुण समंदर को संरक्षण दिया था? तो किसने दिया था? शाहजहां ने दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे शाहजहां ने गुण समंदर की उपाधि दी थी? तो ये लाल खां को गुण समंदर की उपाधि दी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस मुगल शासक को निर्माताओं का राजकुमार कहा जाता है? तो ये शाहजहां को निर्माताओं का राजकुमार कहा जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। नेक्स्ट है, इनमें से किसे शाहजहां ने दक्षिण का सूबेदार नियुक्त किया था? तो किसको किया था? ये औरंगजेब को दक्षिण का सूबेदार नियुक्त किया था। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसे शाहजहां ने दक्षिण सूबे का प्रधानमंत्री नियुक्त किया था? किसको किया था? मीर जुमला को या मीर मोहम्मद सैयद को इन्होंने दक्षिण का सूबेदार नियुक्त किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मासिद अनुपात के आधार पर वेतन की प्रथा किस मुगल सम्राट ने आरंभ की थी? तो ये शाहजहां ने आरंभ की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुगल कालीन मनसबदारी व्यवस्था में मासिक मान किसके काल में आरंभ हुआ था? तो मनसबदारी व्यवस्था में मासिक मान जो है किसके काल में आरंभ हुआ था? ये शाहजहां के काल में आरंभ हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस मुगल शासक ने मनसबदारी व्यवस्था में महा महाना जागीर को प्रचलित किया? तो महाना जागीर को प्रचलित है वो किसने किया था? शाहजहां ने किया था। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस मुगल शासक ने लगान वसूली की ठेकेदारी प्रथा का शुरुआत किया? तो ठेकेदारी प्रथा का शुरुआत है ये किसने किया था? ये शाहजहां ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस मुगल शासक ने रुपया और दाम के मध्य आना सिक्के का प्रचलन किया? तो आना है सिक्के का प्रचलन किस शासक ने करवाया था? ये शाहजहां ने करवाया था। दोस्तों सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में कोई सा भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। नेक्स्ट है, इजारादारी व्यवस्था का प्रचलन सर्वप्रथम कहाँ हुआ था? तो ये खालिसा भूमि में सर्वप्रथम इजारादारी व्यवस्था का प्रारंभ हुआ था। नेक्स्ट है, शाहजहांनामा के लेखक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कौन है शाहजहांनामा के लेखक? ये है इनायत खां। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शासक के शासनकाल में उपनिषदों को फारसी भाषा में अनुवादित किया गया था? तो ये शाहजहां के शासनकाल में उपनिषदों को फारसी भाषा में अनुवादित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसे शाहजहां ने अपना उत्तराधिकारी घोषित किया था? तो इन्होंने अपने बड़े बेटे दारा शिकोह को अपना उत्तराधिकारी घोषित किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से किसे शाहजहां ने शाह बुलंद एवं शाह इकबाल की पदवी दी थी? तो दारा शिकोह को इन्होंने शाह बुलंद एवं शाह इकबाल की पदवी दी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 25 अप्रैल सोलह सौ अट्ठावन में दारा शिकोह एवं औरंगजेब के बीच उत्तराधिकार के लिए निम्न में से कौन सा युद्ध हुआ था? तो इन दोनों भाइयों के बीच में कौन सा युद्ध हुआ था? ये हुआ था धर्मट का युद्ध। कब हुआ था? सोलह सौ अट्ठावन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दारा शिकोह एवं औरंगजेब के बीच उत्तराधिकार के लिए अंतिम युद्ध देवराई की घाटी में कब हुआ था? तो ये हुआ था बारह अप्रैल सोलह सौ उनसठ ईस्वी में। नेक्स्ट है, दारा शिकोह को इस्लाम धर्म की अवहेलना करने के आरोप में कब हत्या कर दी गई थी? तो इस्लाम धर्म की इस्लाम धर्म की अवहेलना करने के आरोप में इनकी हत्या तीस अगस्त सोलह सौ उनसठ को कर दी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, को किस उसकी शेष जिंदगी के लिए औरंगजेब ने कैद किया? तो किनको औरंगजेब ने कैद किया था? ये किया था शाहजहां को इन्होंने कैद कर लिया था। किसने? औरंगजेब ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने 18 जून सोलह सौ अट्ठावन ईस्वी को शाहजहां को बंदी बनाकर आगरे के किले में कैद रखा था? किसने रखा था? इसके पुत्र औरंगजेब ने शाहजहां को बंदी बनाकर आगरे के किले में कैद रखा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस मुगल सम्राट की मृत्यु आगरे के किले में अपने कैदी जीवन के आठवें वर्ष अर्थात इकतीस जनवरी इकतीस जनवरी सोलह सौ छियासठ ईस्वी को हुई थी? तो शाहजहां की जो मृत्यु है कहाँ होती है? आगरे के किले में अपने कैदी जीवन के आठवें वर्ष में होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस मुगल सम्राट के अर्थी को साधारण नौकरों एवं हिजड़ों ने कंधा दिया था? तो ये शाहजहां की अर्थी को साधारण नौकरों एवं हिजड़ों ने कंधा दिया था। तो दोस्तों ये आज की हमारी क्लास थी। आपको ये क्लास कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं। अपना स्कोर भी कमेंट बताएं, कमेंट में बताएं कि आपके कितने आंसर सही थे। और वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए thank you. अगर आपको आपने अभी तक क्लास को लाइक नहीं किया है तो इसको लाइक जरूर करें। Thank you.